थंबनेल देखकर सरप्राइज मत होना, because Vinod Kambli और Prithvi Shaw में जितनी सिमिलैरिटीज है ना, इतनी शायद ही किन दो क्रिकेटर्स के बीच में हो, because दोनों का हेयर स्टाइल सेम है, पहला। दूसरा, दोनों ही हम्बल बैकग्राउंड से आते हैं। तीसरा, दोनों ही मुंबई के हैं। चौथा, दोनों का डेब्यू बहुत शानदार था। पांचवा, दोनों बहुत तेजी से ऊपर गए थे। छठा, दोनों उतनी ही तेजी से नीचे आए। सातवां, दोनों के डिसिप्लिनरी इश्यूज थे। आठवां, दोनों को पता नहीं था कि मीडिया में कब क्या बोलना है। और नौवां, दोनों ही एक समय के बाद इंडियन क्रिकेट से इतने गायब हो गए कि अब उनकी कोई बात नहीं करता। इसके ये जो सबसे आखिरी वाला डिफरेंस है ना, इसमें फर्क है, because वो Vinod Kambli के साथ तो ऑलरेडी हो चुका है, लेकिन Prithvi Shaw के पास चांस है कि वो खुद के साथ वो होने से रोक सकते हैं। तो भैया कहानी शुरू से शुरू करते हैं। 2018 की बात है, Prithvi Shaw का डेब्यू हुआ था। डेब्यू के अंदर वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट, शायद मेरी मेमोरी अगर मुझे सही सर्व कर रही तो शायद चेन्नई, माइट बी के चेन्नई का ही मैदान था जहां उनका डेब्यू हुआ था। वेस्ट इंडीज की टीम सामने थी और डेब्यू के अंदर 100 रन ठोक दिए थे Prithvi Shaw ने। और तब रवि शास्त्री ने बोला था कि मुझे इनमें लारा, सचिन और सहवाग की झलक दिखती है। अब जिसमें लारा, सचिन और सहवाग की झलक दिख रही थी, उसका कंपैरिजन Vinod Kambli से कैसे होने लग गया। अब भैया चलता है Vinod Kambli की स्टोरी की तरफ, because दोनों की साथ साथ सुनते हैं ना। सेम डेब्यू होता है Vinod Kambli का 1990s में, बहुत रन बनाए थे। सचिन तेंदुलकर के साथ उनकी वो हारिस शील्ड की पार्टनरशिप फेमस हो चुकी थी, जिससे Vinod Kambli डेब्यू से पहले ही लाइमलाइट में आ चुके थे और डेब्यू उतना ही शानदार। उसके बाद जो स्टार्ट था Vinod Kambli का करियर में, बहुत ही शानदार स्टार्ट। फास्टेस्ट प्लेयर बन गए थे थाउजेंड रन के इंडिया की तरफ से, इतना शानदार रिकॉर्ड करियर जा रहा था। लेकिन वही हुआ जो Prithvi Shaw के साथ हुआ था, कंपैरिजन्स उनके भी बड़े-बड़े लेजेंड्स के साथ हो रहे थे, लेकिन फिर भैया दोनों की गाड़ी यहाँ से बिल्कुल सिमिलर टर्न पर जाती है। Prithvi Shaw और Vinod Kambli दोनों के ही डिसिप्लिनरी इश्यूज सामने आते हैं। Prithvi Shaw कभी डोपिंग के अंदर फंस जाते हैं तो कभी नाइट क्लब के बाहर लोगों से झगड़ा करते हुए पकड़े जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ Vinod Kambli के भी सेम इश्यूज, भैया कभी किसी से झगड़ा, कभी किसी से झगड़ा, कभी किसी से झगड़ा, और इस चक्कर में फॉर्म नीचे आई जाती है। Because जब आपकी करियर की प्रायोरिटीज डिफरेंस होना, डिफरेंट होना, तो फिर जो आपकी मेन चीज है आपका क्रिकेट, वो पीछे चला जाता है, बिकॉज फिर बाकी सारी चीजें फ्रंट शीट सीट पे आ जाती है। अब देखिए, Prithvi Shaw ने एक इंटरव्यू में बताया कि भैया उन्हें सचिन तेंदुलकर ने एक बहुत प्यारी एडवाइस दी थी कि भैया टैलेंट हमेशा डिसिप्लिन से हार जाएगा, इसलिए डिसिप्लिन रखो। और अब टाइम आ चुका है कि Prithvi Shaw उस एडवाइस को बहुत सीरियसली ले, बिकॉज सिमिलर ट्रैक पर दोनों ही चल रहे थे। Vinod Kambli का करियर जैसे नीचे गया था, Prithvi Shaw का भी वैसे ही जा चुका है। उस बात का प्रूफ यह है कि भैया 75 लाख की छोटी सी बेस प्राइस होने के बावजूद किसी ने खरीदा नहीं, लेकिन बचा ले सकते हैं करियर को उसी एडवाइस को फॉलो करके। डिसिप्लिन में आ जाएं, बाकी सारी चीजें अपने आप सही हो जाएगी। बिकॉज इंडियन क्रिकेट सर्कल्स में ये परसेप्शन है कि Prithvi Shaw डिसिप्लिन नहीं है, उनके डिसिप्लिनरी इश्यूज बहुत सारे हैं, वो अपने ट्रेनिंग को सीरियसली नहीं लेते हैं। और जब ये सारी बातें किसी प्लेयर के बारे में फैलती है ना, तो फिर लोग उससे किनारा कर लेते हैं। और यही वजह है कि जिस ऑक्शन टेबल पर एक से एक पारखू लेजेंड्स बैठे थे, Daniel Vettori, Justin Langer, Ricky Ponting, Parthiv Patel, Rahul Dravid, Sourav Ganguly जैसे लेजेंड्स जिस टेबल पर, जिस रूम में थे, वहां पर किसी ने भी Prithvi Shaw के ऊपर भाव नहीं दिया कि नहीं भैया डिसिप्लिन नहीं है तो प्लेयर किसी काम का नहीं है। इसलिए अगर सचिन तेंदुलकर की वो एडवाइस अभी सीरियसली लेते हैं तो खुद को Vinod Kambli से अलग करके लेजेंड्स की लीग में ला सकते हैं Prithvi Shaw. करना क्या है, बहुत सिंपल है, टनों से रन बनाना है, मीडिया में बेवजह के स्टेटमेंट देने से बचना है और लाइमलाइट से ज्यादा से ज्यादा दूर रहना है। बल्कि हो सकता है, मैं तो ये सजेस्ट करूंगा कि आप मुंबई से भी चले जाएं, आप मुंबई को छोड़कर अपनी रणजी टीम भी शिफ्ट कर सकते हैं, बिकॉज मुंबई के प्लेयर्स पे जनरली लाइमलाइट ज्यादा होती है। इसीलिए हो सकता है कि आप पे लाइमलाइट ज्यादा हो, आप पे लोगों का फोकस ज्यादा हो, इसलिए आप मुंबई को छोड़कर किसी और स्टेट साइड में जाकर अपनी क्रिकेट खेलें। बिकॉज इससे जब आप रन बनाएंगे तो आप में कॉन्फिडेंस आएगा और टीम का जो ट्रस्ट आपसे चला गया है वो वापस आ जाएगा। फिर आपका आईपीएल में कमबैक होगा और आईपीएल में अच्छा रन बने तो फिर इंटरनेशनल क्रिकेट भी आ ही जाएगा। बिकॉज टैलेंट तो है, टैलेंट तो है, ये बात तो मोहम्मद कैफ भी मानते हैं। जियो सिनेमा पर बात कर रहे थे जिस दिन Prithvi Shaw को ऑक्शन में किसी ने नहीं लिया उस दिन, और उन्होंने कहा कि हर रात को ये सोचा जाता था कि Prithvi Shaw को हम दिल्ली कैपिटल्स से ड्रॉप कर देंगे प्लेइंग 11 से, लेकिन अगली सुबह हम सोचते थे यार बहुत टैलेंट है, एक मैच और दे दो। इसीलिए टैलेंट अभी भी नहीं है, बिकॉज टैलेंट तो बहता धारा है, अपना धारा बना ही लेता है।
अभी भी बहुत टैलेंट है, लेकिन डिसिप्लिन की ज़रूरत है। और अगर सचिन की एडवाइस फॉलो कर ली तो वो भी आ जाएगा, और फिर Vinod Kambli से शायद कंपैरिजन पाँच साल बाद नहीं होगा, वो होगा बड़े बड़े लेजेंड्स के साथ। उम्मीद करते हैं कि Prithvi Shaw जो है इसी पैथवे पर चले जाएं जिस पैथवे की मैं मैंने बात की है, और ये कंपैरिजन कभी ना हो, because Vinod Kambli की बात भूले बिसरे होती है और कभी भी अच्छे टोन में नहीं होती। इसीलिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए। बाकी मैं आपसे मिलूंगा किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।
Button. Retain. Pause. Stop.